Hey guys welcome back to my channel I am Deepali and you are watching Deepali flames I hope आप सब अच्छे होंगे। सो गाइस आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि मेकअप करने से पहले concealer और कॉन्टोरिंग को हमें किस तरह से अप्लाई करना चाहिए और इसको क्यों करना चाहिए। काफ़ी लोग हैं जिन्हें ये नहीं पता होता है कि concealer एंड कॉन्टोरिंग को भी अपने फेस के मतलब मेकअप के स्टेप्स में फॉलो किया जाता है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि concealer एंड कॉन्टोरिंग से होता क्या है और उसे अपने फेस के किस किस पॉइंट्स पे अप्लाई करना चाहिए। तो फर्स्ट जो है हमारा concealer, तो उसकी पहले मैं आपको बता दूँ, concealer जो होता है वो हमारे चेहरे के दाग धब्बों को, अनइवन स्किन को और जो हमारे जो डार्क सर्कल वगैरह होते हैं उन सबको हाइड करने का काम करता है concealer. और मेकअप करने के बाद जब कंसीलर्स को हम अपने जो फेस के पॉइंट्स पे अप्लाई करते हैं तो उस फेस को हाईलाइटेड दिखाने के लिए उन जगहों पे इसे अप्लाई किया जाता है। सेकेंड जो हमारा है contour, तो कॉन्टोरिंग का मेन रीज़न ये होता है कि वो हमारे फेस को फ्लैट एंड स्लिम दिखाने में काम करता है। तो जैसे कि अब कुछ लोगों का फेस बहुत ज़्यादा हैवी होता है, भारी होता है, मतलब यहाँ से सब चीज़ें भरी भरी सी होती हैं, अगर उन जगहों पे हम contour को अप्लाई करते हैं तो हमारी जो फेस की जो चेहरे का जो बनावट है ना वो बहुत अलग अट्रैक्टिव नज़र आती है और फ्लैट नज़र आता है। तो ये रीज़न होता है concealer को एंड contour को यूज़ करने का, अप्लाई करने का। तो अब सबसे पहले मैं लगाती हूँ concealer और आपको बताऊँगी अपने फेस के किस किस पॉइंट पे हमें इसे अप्लाई करना चाहिए और कैसे करना चाहिए। मैं बात कर रही हूँ contour की। अगर आपके पास ये कॉन्टोरिंग वाली स्टिक है तो ठीक है, अदरवाइज आपकी जो ब्राउन कलर की डार्क लिपस्टिक होती है उसे भी एज ए contour हम यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं ये स्टिक ले रही हूँ, बट ये थोड़ा सा मेरे फेस पे बहुत ज़्यादा लाइट है, इसलिए मैं आप ऐसे अप्लाई करके दिखाती हूँ। जैसे कि आप मेरा फेस देख रहे हो, मेरा फेस ज़्यादा फ्लैट नहीं है, तो अब मुझे ज़रूरत है अपने फेस को फ्लैट एंड अच्छा सा नजर दिखने के लिए। तो सबसे पहले जो है आप यहाँ पे जो ये मेन पार्ट देख रहे हो चीक्स पे, जो चीक्स बोन्स के नीचे का एरिया होता है वो कॉन्टोरिंग का होता है। तो कुछ इस तरीके से हम ये देख रहे हो आप लोग, इस तरह से हमें अपने चीक्स बोन्स के नीचे वाले पार्ट पे अप्लाई कर लेना है। सेम यहाँ से भी हमें ऐसे ही करना है। तो ये जो एरिया है ना मेरा, ये इसको अप्लाई करने के बाद बिल्कुल मुझे, उसके बाद आपको लगाना है अपने फोर हेड्स पे। इस वक्त तो मैंने कोई फाउंडेशन वगैरह अप्लाई नहीं करा है। अगर फाउंडेशन तरीके थर्ड पार्ट है वो है हमारा नोज़। नोज़ के साइड में हमें अप्लाई करना है इसे।
तो ये बहुत ज़्यादा लाइट हो रहा है, मैं आपको लिपस्टिक से बता करके बताती हूँ। ये इस तरीके से आपको अपने नोज़ पे अप्लाई कर लेना है। अब आप ये देख सकते हो, ये देखिए आप, ये हमारा यहाँ पर है, सेम हमारा ऐसे सेकंड चिक्स पे भी है, फिर ये हमारा ये नोज़ का पॉइंट है, यहाँ पर हमारे फोर हेड्स है। एंड लास्ट जो हमारा आता है ये है हमारा डबल चिन को हाइड करना है। तो अब यहाँ पे भी हमें ये जो पॉइंट है ना, ये यहाँ से करना है कॉन्टोरिंग। ये थी बात हमारी कॉन्टोरिंग की। अब हम अप्लाई करना है हमें concealer. तो concealer तो मैंने आपको जैसे बताया था कि जो हमारे फेस के अनइवन स्किन होती है, डार्क सर्कल होते हैं या फिर डार्क स्पॉट्स होते हैं, उनको हाइड करता है। साथ ही साथ में हम जब आई मेकअप अपना बेस रेडी करते हैं तो उसके लिए concealer को सबसे पहले अप्लाई करना होता है। तो मैंने आई मेकअप वगैरह तो मैं आपको नहीं दिखा रही हूँ, इसलिए मैं आपको अभी आइज़ पे अपने नहीं लगा के दिखाऊंगी। जहाँ जहाँ मेरे डार्क स्पॉट्स है या फिर मेरी जो अनइवन स्किन है वहाँ पर इसे अप्लाई करूँगी। साथ में अपने फेस के जो पॉइंट्स हैं जिन्हें मुझे हाईलाइटेड दिखाना है या फिर जो मेकअप करते हैं ना जब, तो इस स्टेप्स को भी फॉलो करते हैं जहाँ पर हमें अपने चेहरे के जो पॉइंट्स हैं उन्हें हाईलाइटेड दिखाने के लिए भी concealer को यूज़ किया जाता है। तो मैं लगा सबसे पहले मैं आपको बताऊं, अब यहाँ आइज़ के नीचे का जो एरिया होता है उस डार्क डार्क सर्कल को आप हाइड कर सकते हैं। एंड नोज़ का जो मिडल पार्ट होता है वहाँ पे concealer अप्लाई होता है। सेकंड, अब आप देख रहे हो कि मेरे जो लिप्स के साइड में ना यहाँ पे थोड़ा सा हमारी मेरी जो स्किन है वो अनइवन है, तो वहाँ पे भी मैं concealer को अप्लाई करूँगी। थोड़ा सा मुझे मेरी चिन के पास आप देख रहे हो थोड़ा सा डार्क है तो वहाँ पे भी करूँगी। और यहाँ पे एक मुझे डार्क स्पॉट्स हो गया है थोड़ा सा, वहाँ पे कर लूँगी। एंड लास्ट मुझे अप्लाई करना है इसे अपने लास्ट में मुझे मैं अपने फोरहेड के मिडिल पार्ट को हाईलाइट करूँगी। ये देख सकते हो आप, ये पॉइंट्स हैं, आप लोग नोट कर लीजिए या फिर स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इस तरीके से जिन्हें नहीं पता है, बिगनर्स की बात कर रही हूँ मैं, जो लोग नहीं जानते हैं वो देख ले कि किस किस पॉइंट पे हमें किस तरीके से contour को एंड concealer को अप्लाई करना है, जिससे हमारा फेस, हमारा मेकअप काफ़ी ज़्यादा गॉर्जियस एंड काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव नज़र आता है। तो ये है पॉइंट्स। अब इसे हमें करना है बहुत ही अच्छी तरीके से धीरे धीरे से ब्लेंड। जितनी अच्छी ब्लेंडिंग होंगी उतना अच्छा हमारा मेकअप लुक नज़र आता है। तो चलिए अब इसे मैं ब्लेंड कर लेती हूँ। अब इन सारे प्रोडक्ट्स को हमें करना है ब्लेंड। तो ब्लेंडिंग के लिए मैंने यहाँ पे लिया है ब्रश एंड ब्यूटी ब्लेंडर। आप जिससे भी कंफर्टेबल हो उससे आप सारे प्रोडक्ट्स को ब्लेंड कर सकते हो। तो जिस ध्यान रखिएगा, जिस डायरेक्शन पे हमने प्रोडक्ट को अप्लाई करा अपने फेस पे, सेम डायरेक्शंस में ही हमें इसे।
अगर आप ब्रश से कंफर्टेबल नहीं हो तो आप ब्यूटी ब्लेंडर से भी ब्लेंड कर सकते हो और बहुत ही केयरफुली सॉफ्टली आपको इसे ब्लेंड करना है। इसके बाद आपका फेस बहुत ज़्यादा स्लिम एंड लिफ्टेड नज़र आएगा। और ये जो कॉन्टोरिंग है इससे आप मतलब मैंने जैसे बताया था, अगर आप अपने के पास कॉन्टोरिंग स्टिक नहीं है तो आप ब्राउन कलर की लिपस्टिक से भी इसे contour कर सकते हैं। एंड जो ज़्यादा अगर किसी के डार्क सर्कल्स की या पिगमेंटेशन की प्रॉब्लम है तो गाइज़ मैं उनको बता दूँ कि concealer को लगाने से पहले आपको कलर करेक्टर लगाना चाहिए। अब कलर करेक्टर जो है वो आपकी स्किन टोन के अकॉर्डिंग ही डिपेंड करता है। जिस तरीके की आपकी स्किन टोन होगा उसी के हिसाब का contour आता है। तो यहाँ पे मैंने अच्छे से अब यहाँ ब्यूटी ब्लेंडर ले रही हूँ जिससे मैं concealer को ब्लेंड कर रही हूँ अपनी आईज़ पे एंड नोज़ पे, और फिर मतलब अच्छे तरीके से ही हमें ब्लेंड कर देना है पूरा। और आप देखोगे जहाँ जहाँ मैंने concealer लगाया है वो एरिया कितना ज़्यादा हाईलाइटेड है। शायद आपको लाइट में, लाइट की रोशनी की वजह से अच्छे से समझ में नहीं आ रहा होगा, बट मुझे मेरा स्किन जो है, जो चेहरा है वो विदाउट लाइटिंग के, विदाउट कैमरे के ही बहुत ज़्यादा क्लीन लग रहा है। और यहाँ पे चिन पे मेरे बहुत ज़्यादा मेरी स्किन पिगमेंटेड है एंड यहाँ पे छोटा सा एक डार्क स्पॉट्स हो गया था, आप देख सकते हो, और वो भी कितनी अच्छे तरीके से हाइड हो गया है, आप देख सकते हो। मेरी जो अनइवन स्किन थी वो मेरी स्किन टोन से बिल्कुल मैच होने लग गई है। फिर आपको करना क्या है, जहाँ भी आपने concealer अप्लाई करा है वहाँ पर आपको कॉम्पैक्ट लगाना है। अब कॉम्पैक्ट क्यों लगाना है? कॉम्पैक्ट इसलिए लगाया जाता है जो हमारा जो concealer है वो लॉक हो जाए और हमारा जो मेकअप है लॉन्ग टाइम तक स्टे करे। इसके लिए कॉम्पैक्ट लगाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा गाइस, और बहुत ही ध्यान से ये सारे स्टेप्स देखिए। चाहो तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो या फिर आप इसे सेव कर सकते हो इस वीडियो को। जिन्हें नहीं पता है उनके लिए मैं ये बात बता रही हूँ कि जो कॉम्पैक्ट है वो concealer के बाद बहुत ज़रूरी है अप्लाई करना। तो आप इस तरीके से ही अच्छे से कॉम्पैक्ट को भी अप्लाई कर लीजिए। फिर आप देख सकते हो यहाँ मेरी जो स्किन है, मेरा जो चेहरा है काफ़ी ज़्यादा मतलब क्लीन नज़र आ रहा है। सारी स्किन जितनी भी है सारी मोस्टली सब मतलब चेहरे का कोई भी पार्ट अनइवन नज़र नहीं आ रहा है, फेस मेरा स्लिम लग रहा है एंड जितने भी डार्क स्पॉट्स थे वो सारे हाइड हो गए हैं।
सो गाइस आई होप आज की वीडियो आप सबको अच्छी लगी होगी। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then goodbye and take care everybody.